राजे में पंचायत चुनाओं के पहले चरण में 21 जिलों की 1127 पंचायतों में विविन्यपदों के लिए 16 अपरेल को अधिसूशना जारी की जाएगी सुमवार को 18 अपरेल से पहले चरण के लिए नामांकन शुरू हो जाएगे दिन के 11 से 3 बज़े तक प्रत्याशी नाम दाखिल कर सकेंगे सुमवार को जिला निर्वाचन पदादिकारी प्रपत्र पांच में चुनाओं की सूचना प्रकाशित करेंगे रववार को सार्बजिनी काउकाश के कारण नामंकन नहीं होगा सुमवार से 72 प्रकंडों में पहले चरण में 16,757 पदों के लिए नाम दाखिल किया जा सकेगा इनमें ग्राम पंच्वाच सदस्य के 1489 मुख्या के 1127 पंच्वाच सबिती सदस्य के 1405 वजजिला परिस्द सदस्य के 146 पद शामिल है इसमें 7472 पद अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के लिए आरक्षित है अनुसूचित जन जाती के लिए आरक्षित पदों में से 1199 पुरुसों और 663 महिला के लिए आरक्षित है वही अनुसूचित जाती के लिए आरक्षित पदों में से 362.00 और 2548 महिला के लिए आरक्षित है पहले चरण में कुल 9285 आरक्षित पदों के लिए वोट डाले जाएंगे इसमें OBC के लिए पूर्वा आरक्षित 2423 पद भी शामिल है इस चरण में महिलाओ के लिए आरक्षित कुल सीट की संख्या 9504 है और आरक्षित स्ट्रेनी में महिलाओ के लिए आरक्षित की गई सीट भी शामिल है नामंकन की अंतिम तिथी 23 अपरेल है 25 वापसी की अंतिम तारिक 27 वा 28 अपरेल है 29 अप्रेल को चुनाव चिन्य आवन डित होगा 14 मैं को पहले चरन का मतदान होगा 27 मैं को मतगनेना की जाएगी आयोग ने प्रत्याशियों को आचाल संहीता का अक्षरस पालन करने के निर्देश दिये हैं 25 समीति सदसी SDO कारियले में जिला परिशत प्रत्यासी मिस्रित भवन में पर्चा दाफिल करेंगे जिसके लिए पुखता इंतजाम कर लिया गया है मिस्रित भवन के समीप नामांकन स्थल से 200 मीचर की दूरी तक वेरिकेटिंग कर वाहनों के प्रविस पर पूरी तरह से पबंदी लगा दी गई है राजे निर्वाचन आयोग के डॉक्टर डिके तिवारी ने कहा कि राजे में निश्पक्षवा पारदर्शी प्रक्रिया के तहट पंच्वाय चुनाओ कराया जा रहा है सुरक्षा व्रवस्ता दुरुस्त के रखने के लिए आयोग द्वारा आदेश निर्गत किया गया है सुरक्षा की तैयारियों की लगता समिक्षा कर बहतर करने का प्रयास किया जा रहा है उन्होंने कहा कि चुनाओ के दौरान आदर्श आचार संगीता का पारद सुरुशित किया जाएगा सभी जिला निर्वाची पदधी कारियों को सफष्ट आदेश जारी किया गया है आचार संगीता उलंगन का या चुनाओ की प्रक्रिया बाधित करने से सम्मंधित किसी भी शिकायत पर ततकाल संग्यान लेने के लिए कंट्रोल रूम बनाया गया है